Hisar Delhi highway पर मुंढाल के पास कुरुक्षेत्र जिले के गांव चंद्रभान निवासी विकास का शुक्रवार को भिवानी हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम हुआ और इसकी जो डेथ है वो शुक्रवार को हुई थी। ये पूरा मामला जो था भिवानी में देखने को सामने आया है। ये कुरुक्षेत्र के पास गांव चंद्रभान का रहने वाला था और इनके विकास के भाई ने बताया कि उसे मारने से पहले उसके जो नाखून हैं वो उखाड़े गए थे और उसके जो कान हैं वो भी बुरी तरीके से घायल कर रखे थे। पीछे से पीठ पर भी बहुत ज़्यादा निशान जो है बताए जा रहे हैं। विकास जो है चंद्रभान गांव का रहने वाला था और वह हांसी अपनी बुआ के यहाँ आता जाता रहता था। उसके बुआ के ही रिश्तेदारों ने उसकी पहचान जो है छः महीने पहले ज्योति नामक लड़की के साथ करवाई थी और घर वालों को जब पता चला तो ज्योति से उसकी बोलचाल बंद जो है करवा दी थी। लेकिन शुक्रवार को वह विकास अपने घर पर कह के आया कि मैं भंडारे में जा रहा हूं और वह बाइक लेकर के हांसी पहुंच गया। उसके बाद जो है उसके भाई को पता चला कि वह हांसी जो है जा चुका है और उसके बाद उसको दर्दनाक जो है धारदार हथियारों से मार दिया गया। उसके भाई ने बत-, फोटो दिखाते हुए बताया कि उसके जो नाखून थे वो भी बिल्कुल जो है इस तरीके से फाड़ रखे थे कि आप देख भी नहीं सकते और जो उसका एक कान था वो भी बुरी तरीके से एक ऐस इस तरीके से जो है कर रखा था, आप देखकर बहुत दर्दनाक जो तरीका उन्होंने यूज़ किया था। उसके भाई ने बताते हुए बताया कि पिता का साया पहले ही उठ गया था और अब भाई का सहारा भी उठ गया है। दोनों भाई अविवाहित थे और इनका जो है हॉस्पिटल में एडमिट था, जो भिवानी का हॉस्पिटल है वहां पर उनका पोस्टमार्टम हुआ और पुलिस ने दो महिलाओं को इस केस में जो है गिरफ्तार भी जो है किया है। ये जो विकास था वह अपने ही गांव के पास वहां पर जो है रेहड़ी लगाने का काम करता था और इसका जो, इसकी जो बोलचाल थी वह ज्योति के साथ बताई जा रही थी। इस केस में जो है दो महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है और उसके भाई ने कहा है कि इसमें और भी जो है नाम आने का दावा है। ये जो मृतक विकास की आप फोटो हमारे चैनल के माध्यम से देख सकते हैं। ये पूरा मामला जो है दर्दनाक तरीके से इसको हिसार दिल्ली हाईवे पर मुंढाल के पास इसके साथ जो है ये दर्दनाक हादसा किया गया और पुलिस ने जो है दो लोगों को, महिलाओं को गिरफ्तार इस केस में कर लिया है और आगा, आगामी कार्रवाई की जा रही है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद और भी खुलासे होने की आशंका जो है इसमें बताई जा रही है।